हेलो दोस्तों, नमस्कार, आप सभी का स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल पे जिसका नाम है Study point Ravi. अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर जरूर करें, जिससे हमें एक मोटिवेशन मिलता है। तो स्टार्ट करते हैं उत्तराखंड की इस वीडियो को। आप सभी को पता है, आप सभी लोगों का एग्जाम है तीस तीस जून को आप सभी का एग्ज़ाम है, ठीक है। तो आप लोग लगे होंगे तैयारी पे और मैं लगातार आपके लिए सीरीज़ लेके आ रहा हूँ उत्तराखंड क्वेश्चन की। सीरीज़ को देखिए, वहाँ से आपके पास क्वेश्चन आने की प्रबल संभावनाएं बनी हुई हैं। तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर जरूर करें। तो स्टार्ट करते हैं दोस्तों, ज़्यादा समय बर्बाद ना करते हुए। इसके बाद फिर मैं सीरीज आने वाला हूँ। तो पहला क्वेश्चन है, वैदिक काल में उत्तराखंड में किस जन का शासन था? देखिए, वैदिक काल में उत्तराखंड में था त्रिशु जन का शासन था। इंपॉर्टेंट है, याद करते हुए चलेंगे, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट कर देंगे इसके आगे से आप। उसके बाद सेकंड क्वेश्चन है, अठारह सौ छप्पन में देवीधुरा में महापाषाण कालीन अवशेषों की खोज की थी। देखिए दोस्तों, देवीधुरा पड़ता है चंपावत में और देवीधुरा में है आपका बाला सुंदरी का मंदिर, जहाँ पे खेली जाती थी पहले पत्थर की होली, लेकिन वर्तमान में वहाँ पे हाई कोर्ट के आदेश के अनुसार वहाँ पे अब फलों से, पहले वहाँ पे पत्थरों का एक दूसरे पक्ष मारा, अब लेकिन अब फलों से होता है वहाँ पे ये। तो देवीधुरा है चंपावत में, तो यहाँ महापाषाणकालीन खोज किस, किसने की थी अवशेषों की खोज? तो ये की थी हैनवुड ने। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद करते हुए चलेंगे। उसके बाद हमारे पास नेक्स्ट क्वेश्चन है, महाभारत में किस पर्व में केदारनाथ को भृंगतुंग कहा गया है? देखिए दोस्तों, केदारनाथ को भृंगतुंग कहा गया है, किस पर्व में कहा गया है? दोस्तों केदारनाथ को भृंगतुंग कहा गया है, ये कहा गया है किस पर्व में कहा गया है? तो ये कहा गया है वन पर्व में, ठीक है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद करते हुए चलेंगे। और आप मुझे बताएंगे केदारनाथ मंदिर के ठीक पीछे कौन सा ताल है, ठीक है। और केदारनाथ जो धाम है उसकी समुतल से सबसे हाइट पे केदारनाथ धाम है, और सबसे हाइट पे जो मंदिर है वो तुंगनाथ मंदिर है। और केदारनाथ जो मंदिर है धाम, मंदिर के पीछे क्या है, एक शिला है, उसका नाम आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे। तो वन पर्व में इसको भृंगतुंग कहा गया है, पूछा जा सकता है आपसे। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, महाभारत में कुणिंद नरेशों को क्या कहा जाता था? देखिए महाभारत में कुणिंद नरेशों को कहा जाता था द्विजश्रेष्ठ, इंपॉर्टेंट है, याद करते हुए चलेंगे। इनको कहा जाता था उस टाइम द्विजश्रेष्ठ महाभारत काल में। उसके बाद हमारे पास नेक्स्ट क्वेश्चन है, तालेश्वर ताम्रपत्र की खोज हुई थी। देखिए दोस्तों, तालेश्वर ताम्रपत्र कहाँ से प्राप्त हुए जरूर बताएं आप मुझे, और किससे संबंधित थे ये? तो इनकी खोज होती है 1915 में, इंपॉर्टेंट है, हमेशा पूछा जाता है तालेश्वर ताम्रपत्र के बारे में। उसके बाद हमारे पास नेक्स्ट क्वेश्चन है, बुद्ध श्रमण शत्रु उपाधि किस कत्यूरी शासक की है? देखिए दोस्तों, ये उपाधि है भूदेव की, इंपॉर्टेंट है, याद करते हुए आप लोग चलेंगे इसको, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, गंगोली हाट में मध्यकाल में किस राजवंश का शासन था?
देखिए दोस्तों, गंगोली हाट में मध्यकाल में जो शासन था वो मणिकोटी वंश का शासन था। इंपॉर्टेंट है, याद करते हुए चलेंगे। किसका शासन था? मणिकोटी वंश का शासन था। इंपॉर्टेंट है दोस्तों, याद करेंगे। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, सेनापति नीलू कठायत को किसने कुमैया खिलत की उपाधि दी? देखिए, सेनापति नीलू कठायत को ज्ञानचंद ने कुमैया खिलत की उपाधि दी और रुद्रचंद जो अकबर अकबर के समकालीन थे, यहाँ से सवाल बनता है। और आप बताएँगे सर्वप्रथम रेशम से, रेशम के कीड़े चीन से कौन लाया था सबसे पहले भारत में? और लक्ष्मीचंद का नाम है लग, लगुली बिरा, लगुली बिराली, काफ़ी डरपोक राजा थे लक्ष्मीचंद। और सोमचंद जो है चंद वंश के संस्थापक माने जाते हैं। कई बार आयोग द्वारा एक क्वेश्चन पूछा जा चुका है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, तिलु रौतेली किस चंद शासक के समकालीन थी? देखिए दोस्तों, तिलु रौतेली थी बाज बहादुर के समकालीन और जगत चंद के शासनकाल को कुमाऊं का स्वर्णकाल भी कहा जाता है। इंपॉर्टेंट है, पूछा जा चुका क्वेश्चन है। कीर्तिचंद काफ़ी विद्वान राजा हुए हैं जिन्होंने Lord Mayo college Mayo college से अपनी शिक्षा प्राप्त की है। कीर्तिचंद संस्कृत के अच्छे विद्वान थे, संस्कृत के, हिंदी के, अंग्रेजी के, और इनको ज्योतिष का भी काफ़ी अच्छा ज्ञान था। पूछा जाता है कीर्तिचंद के बारे में काफ़ी, आप कीर्तिचंद को डीपली पढ़ लें एक बार। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, कप्पू चौहान का संबंध किस गढ़ से था? देखिए दोस्तों, कप्पू चौहान का गढ़ था उप्पूगढ़, इंपॉर्टेंट है, याद करते हुए चलेंगे। उप्पूगढ़ गढ़वाल में टोटल बावन गढ़ थे, ठीक है। आपसे पूछा जाता है बावन गढ़ों को किसने विजित किया था, तो अजयपाल राजा थे जिन्होंने बावन गढ़ों को विजित किया था। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, 1936 में पीताम्बर दत्त ने पौड़ी में किस पत्र का संपादन किया था? देखिए पूछा जा सकता है हितैषी पत्र के संपादक कौन है, तो यह है पीताम्बर दत्त जी, इंपॉर्टेंट याद करते हुए चलेंगे। देखिए थारू लोग चेचक बीमारी दूर करने के लिए किस देवी की पूजा करते हैं? देखिए शीतला देवी, शीतला देवी आप बताएंगे कहाँ होती है इनकी पूजा, शीतला देवी। तो थारू लोग चेचक की बीमारी दूर करने के लिए शीतला देवी की पूजा करते हैं। और थारू लोग अधिकांश निवास करते हैं उधम सिंह नगर में, उधम सिंह नगर पड़ता हुआ कुमाऊं में। चैती देवी मंदिर, नगरियाई देवी, आप मुझे कमेंट बॉक्स में प्लीज़ बताएंगे चैती देवी मंदिर कहाँ पड़ता है, ठीक है। उसके बाद आज की वीडियो का नेक्स्ट क्वेश्चन है, हारून नृत्य का संबंध किस जनजाति से है? याद करते हुए चलेंगे जौनसारी से। और पौना नृत्य करती है भोटिया जनजाति। राजी जनजाति को वन रावत कहा जाता है, वन वनों जंगलों में निवास करती है, वन राजी भी कहा जाता है। और थारू, ठीक है। तो हारून नृत्य का संबंध है जौनसारी से। जौनसारियों का फेमस देवता है, कौन सा देवता है जौनसारियों का? मासू देवता, भगवान शिव को मासू के रूप, मासू देवता के रूप में पूजा जाता है। उसके बाद दोस्तों आज की वीडियो का नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया। हमारा वीडियो का नेक्स्ट क्वेश्चन था, नैनीताल स्थित उच्च न्यायालय भवन की नींव रखी गई थी। देखिए उच्च न्यायालय का है नैनीताल में, और इसकी जो है हल्द्वानी शिफ्ट होने की बात चल रही है, लेकिन अभी शिफ्ट नहीं हुआ है ये। तो 27 अप्रैल अठारह सौ सत्तानवे में इसकी जो है नींव रखी गई थी। और आप मुझे बताएंगे इसके डिजाइन करता कौन है, ठीक है। नैनीताल जो राजभवन है इसके डिजाइन करता कौन थे?
उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, गर्जिया देवी का मंदिर समर्पित है। देखिए आप मुझे बताएंगे गर्जिया देवी का मंदिर किस नदी के किनारे है और कहाँ स्थित है। ठीक है, गर्जिया देवी का मंदिर किस नदी के किनारे है और कहाँ स्थित है, इंपॉर्टेंट है, पूछा जाता है। तो गर्जिया देवी मंदिर दोस्तों माँ पार्वती को समर्पित है, ठीक है, इंपॉर्टेंट है। उसके बाद नेक्स्ट है, चंपावत में मायावती आश्रम की स्थापना कब हुई थी? तो अठारह सौ निन्यानवे ईस्वी में चंपावत में होती है मायावती आश्रम की स्थापना। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद करते हुए चलेंगे। और आपसे पूछा जाता है मायावती आश्रम कहाँ है, तो मायावती आश्रम कहाँ है? चंपावत में है, इंपॉर्टेंट है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, हथछीना जलाशय कहाँ है? देखिए दोस्तों जलाशय जरूर आप पढ़ के जाइए अगर आप एग्जाम देने जा रहे हैं ग्रुप सी का। जलाशय से हमेशा वहाँ पे क्वेश्चन बनने की प्रबल संभावना रहती है और बनता ही बनता है एक नंबर का सवाल। तो हथछीना जलाशय है बागेश्वर में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चमोली में नीलकंठ पर्वत की ऊंचाई कितनी है? सबसे पहले याद रखेंगे आप, नीलकंठ पर्वत कहाँ है? चमोली में। और उत्तराखंड में नीलकंठ मंदिर किस जिले में, ये भी याद रखेंगे आप। तो इसकी ऊंचाई कितनी है? छः हज़ार पाँच सौ सतानवे मीटर, इंपॉर्टेंट है। उत्तराखंड का सबसे हाइट वाला जो पर्वत है वो है नंदा देवी, उसके बाद है कामेट, ठीक है। तो सभी की ऊंचाई चार पांच पर्वत जो पहले नंबर पे आते हैं उनकी ऊंचाई याद होनी चाहिए। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, राज्य सूचना आयोग गठन कब हुआ था? तो अक्टूबर 2005 में राज्य सूचना आयोग का गठन हुआ था। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद करते हुए चलेंगे। और सूचना का अधिकार अधिनियम कब पारित किया गया था, इसको भी आप मुझे बताएं कमेंट बॉक्स में। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, देहरादून घंटाघर की नींव रखी गई थी। देखिए देहरादून घंटाघर की नींव रखी गई थी उन्नीस सौ अड़तालीस में, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद करते हुए चलेंगे। उसके बाद हमारे पास नेक्स्ट मार्केट है, गोला मार्केट किस नगर में स्थित है? देखिए दोस्तों गोला मार्केट है श्रीनगर गढ़वाल में, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन याद करते हुए चलेंगे इसको भी। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुल्कराज आनंद ने किस पुस्तक की रचना की? तो कुली पुस्तक की उन्होंने रचना की है। मुल्कराज आनंद ने कुली कुली पिक्चर की रचना की है। आप बताएंगे गाइड के रचनाकार कौन है, इंपॉर्टेंट है, गाइड ही पूछा जाता है। और गोरा। उसके बाद हमारे पास नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्रीय वानिकी परिषद का गठन किया गया था। देखिए दोस्तों केंद्रीय वानिकी परिषद जो है इसका गठन किया गया था उन्नीस सौ अड़तालीस में, इंपॉर्टेंट याद करते हुए चलेंगे। उसके बाद हमारे पास नेक्स्ट क्वेश्चन है, नौरंग राय किसका मूल नाम था? नौरंग राय जो है स्वामी सहजानंद जी का मूल नाम था, इंपॉर्टेंट है, नौरंगी राय पूछा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रपति का चुनाव लड़ने वाली प्रथम महिला कौन है? यह प्रथम महिला थी तो लक्ष्मी सहगल जो है राष्ट्रपति का चुनाव लड़ने वाली प्रथम महिला थी। और वर्तमान में भारत की राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू है जो संथाल जाति से बिलोंग करते हैं, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रपति का चुनाव लड़ने वाली प्रथम महिला कौन थी? तो राष्ट्रपति का चुनाव लड़ने वाली प्रथम बता मैं बता दिया आपको ये। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में पिन कोड प्रणाली कब से शुरू होती है? तो भारत में पिन कोड प्रणाली उन्नीस सौ बहत्तर शुरू होती है। तो ये थे दोस्तों हमारी वीडियो कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आई होगी। धन्यवाद।